प्यारे बच्चों, मैं Rajender Gandhi अपने YouTube channel में आपका स्वागत करता हूं। आज हम पहले तीन पाठों में हमने जो पढ़ा उसका पुनरावलोकन करेंगे, अर्थात रिवीजन करेंगे। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, जो भाषा हम पढ़ रहे हैं उसकी लिपि के बारे में हमें पता होना चाहिए। लिपि का मतलब होता है लिखने का ढंग। संस्कृत भाषा की लिपि देवनागरी है। हिंदी भाषा की लिपि भी देवनागरी है। हिंदी में जिन वर्णों का प्रयोग होता है, संस्कृत में भी उन्हीं वर्णों का प्रयोग होता है। इसलिए दोनों भाषाओं की लिपि देवनागरी है। दूसरी बात, संस्कृत में बार बार विसर्ग का प्रयोग होता है। ये दो दो बिंदियाँ आप देख रहे हैं, ये विसर्ग होती हैं और इनकी आवाज़ ह की तरह होती है, जैसे ऐश है, अतः, कुरुतः। और तीसरी बात, संस्कृत में हलंत का प्रयोग भी बार बार होता है। ये जो आप नीचे तिरछी लाइन देख रहे हैं, इसे हलंत कहते हैं। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा। चौथी बात, संस्कृत में लिंग तीन प्रकार के होते हैं। बाकी भाषाओं में लिंग दो होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। संस्कृत भाषा में लिंग तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। पहले पाठ में हमने जिन शब्दों को पढ़ा वो पुल्लिंग शब्द थे, जैसे ऐश है, यह, एतौ ये दो, एते ये सब, सह वह, तौ वे दो, ते वे सब। और दूसरे पाठ में हमने जिन शब्दों को पढ़ा वो स्त्रीलिंग शब्द थे, जैसे ऐशा यह, एते ये दो, एतः ये सब, सा वह, ते वे दो, तः वे सब। और तीसरे पाठ में हमने जिन शब्दों को पढ़ा वो नपुंसकलिंग शब्द थे, जैसे एतत् यह, एते ये दो, एतानी ये सब, तत् वह, ते वे दो, तानी वे सब। प्यारे बच्चों, संस्कृत में वचन तीन प्रकार के होते हैं। बाकी भाषाओं में वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। संस्कृत में वचन तीन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। पहले पाठ में हमने जिन ए, एक वचन शब्दों को पढ़ा वो ये थे चषकः, गिलास, शौचिकः, दर्जी। और पाठ दो में हमने जिन एक वचन शब्दों को पढ़ा वो इस प्रकार थे, दोला, झूला, घटिका, घड़ी। और पाठ तीन में हमने जिन एक वचन शब्दों को पढ़ा वो ये थे, खनित्रम, कुदाल, विश्राम गृहम, आराम करने का स्थान, भित्तिकम, दीवार।
पहले पाठ में जिन द्विवचन शब्दों को हमने पढ़ा वो इस प्रकार थे। शुनकहु, दो कुत्ते, बलिवर्दौ, दो बैल। और लेसन नंबर दो में हमने इन द्विवचन शब्दों को पढ़ा, कोकिले, दो कोयले, चालिके, दो महिला चालक। और लेसन नंबर थ्री में हमने इन दो द्विवचन शब्दों को पढ़ा, अंगुलियके, दो अंगूठियाँ, बस याने, दो बसें। लेसन नंबर एक में हमने इन बहुवचन शब्दों को पढ़ा, स्यूता, थैले, वृद्धा, बूढ़े लोग। और पाठ दो में हमने इन बहुवचन शब्दों को पढ़ा, स्थालिका, थालियाँ, अजहा, बकरियाँ। और पाठ तीन में हमने ये बहुवचन शब्द पढ़े, करवस्त्राणी, रुमाल, कदली फलानी, केले। प्यारे बच्चों, जिस प्रकार शब्द रूप में तीन वचन होते हैं, इस तरह धातु रूप में भी तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। ये सब एक वचन शब्द हैं। इनकी निशानी क्या है? अंत में आपको ती दिखाई देगा। आइए इनका उच्चारण करते हैं। गायती, धावती, खादती, वदती, अस्ति, पतती, इन सब में ती है। और द्विवचन में आपको तय और विसर्गे दिखाई देंगी। आइए इनका उच्चारण करें। पठतः, कुरुतः, स्तः, दोलतः, कूजतः, नृत्यतः। और ये सब बहुवचन शब्द हैं। इनके अंत में आपको अंति दिखाई देगा, सब में अंति मिलेगा। पठंती, विकसंती, धावंती, चलंती, नृत्यंती, क्रीडंती। अब हम वर्णों को अलग करना सीखेंगे। देखिए, अगर माँ हलंत है तो माँ को ऐसे लिखा जाएगा। अगर माँ में हलंत नहीं है तो माँ को लिखा जाएगा म प्लस अ। और मी को कैसे लिखा जाएगा? म प्लस ई, मी, म प्लस ई, मे, म प्लस ए, मा, म प्लस आ। और इसको कैसे लिखा जाएगा? र आधा प्लस म प्लस अ, त्र, त प्लस र प्लस अ, त्रि, त प्लस र प्लस ई, त, ये त और ये आधा त प्लस अ, ति, त प्लस आधा त प्लस ई, और आधे वह को इस प्रकार लिखा जाता है। इसमें एक और बात ध्यान रखने की है, जब भी हम वर्णों को अलग करें तो व्यंजन के नीचे हलंत अवश्य लगाना है, स्वरों के नीचे नहीं लगाना।
पहले पाठ में हमने जिन शब्दों का उच्चारण किया था वो शब्द पुल्लिंग अकारांत शब्द थे, उनमें अंत में कोई मात्रा नहीं थी। आइए इनका उच्चारण करते हैं। छात्र है, गज है, घट है, मकर है, मूषक है, चंद्र है। और दूसरे पाठ में हमने जिन शब्दों का उच्चारण किया था वो शब्द स्त्रीलिंग शब्द थे और आकारांत थे। आकारांत का मतलब उनके अंत में आ की मात्रा होती है। छात्रा, लता, माला, कलिका, पेटिका, नौका। और तीसरे पाठ में हमने जिन शब्दों का उच्चारण सीखा था वो नपुंसक लिंग शब्द थे, उनके अंत में आपको म हलंत मिलेगा। फलम, गृहम, पुष्पम, जलम, छत्रम, भवनम। आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम पाठ चार के शब्द परिचय पर चर्चा करेंगे।
इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की सूचना मिल सके। धन्यवाद। आप सबका कल्याण हो।